Bank of Maharashtra करें क्या इस शेयर का, चलता ही नहीं है। कभी सिक्सटी रुपीज़ का, कभी सिक्सटी टू रुपीज़ का, इसी रेंज में शेयर घूम रहा है। और दरअसल देखा जाए बैंक के अर्निंग में, बैंक के प्रॉफिट में, सभी चीज़ों में बड़ी शानदार ग्रोथ है, पर फिर भी ये शेयर अब टस से मस नहीं हो रहा है, अपनी एक रेंज में ही अटका हुआ है। मजे की बात यहाँ पर यह भी है कि बैंक जो है इन्वेस्टर्स के साथ मीटिंग भी कर रहा है, इन्वेस्टर मीट भी कर रहा है। और मुझे कहीं ना कहीं ये लगता है ये आने वाले तूफान के लिए एक शांति भी हो सकती है। जिस बैंक के अंदर सेल्स में, प्रॉफिट में, एसेट क्वालिटी में इतनी अच्छी ग्रोथ हो, बैंक इतनी अच्छी पोजीशन पर खड़ा हो, पर उसके शेयर में मूवमेंट ना हो एक तेजी के बाद, और फिर बैंक के अंदर इन्वेस्टर मीटिंग हो रही हो, इन्वेस्टर मीट हो रहा हो, तो इसके क्या मायने आगे हो सकते हैं, ये सब आपको समझ लेना चाहिए अगर आप बैंक के मूवमेंट से परेशान हैं, क्योंकि तेजी के बाद एक कंसोलिडेशन का भी फेस होता है। मुझे लगता है ये एट प्रेजेंट कंसोलिडेशन के फेस में है। और एक बात आपको और बता देता हूँ, इस बैंक के अंदर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की स्टेक 86% है और बैंक इंस्टीट्यूट से मीटिंग कर रहा है। इसका मतलब समझते हैं आप, आने वाले समय में इस बैंक के अंदर बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट एंट्री लेने वाले हैं। और उसके बाद आप जानते ही हैं जिस तरीके की यूनियन बैंक में तेजी आई क्यूआईपी के बाद क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जब उसके अंदर एंट्री लेते हैं तो उसके बाद आपने देखा कितनी बड़ी तेजी उसको देखने को मिली। तो आज आप इस बैंक को एक बार जरा तरीके से समझ लीजिए। जो इसके अंदर आपको मूवमेंट अभी नहीं दिख रहा है ना, मुझे लगता है आने वाले समय में एक बहुत बड़े तेजी में बदल सकता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं VIPIN JAIN, founder of learn equity with VIPIN JAIN. Friends, bank of Maharashtra एक पीएसयू बैंक है, स्मॉल टिकट साइज बैंक है, जो लगभग सिक्सटी रुपीज के पास एट प्रेजेंट ट्रेड कर रहा है। और ये बैंक हमने रेगुलर वे में कवर किया है। इसके फंडामेंटल फाइनेंशियल मैंने आपके साथ रेगुलरली डिस्कस किए हैं और बैंक में अच्छी बड़ी तेजी भी देखने को मिली है, ये हमारे सब्सक्राइबर जानते भी हैं। पर अब बात ये भी सच है कि बैंक इस समय कंसोलिडेशन फेज में शेयर के अंदर मूवमेंट नहीं दिख रहा है। पीछे पास्ट में सेवेंटी रुपीज़ का हाई दिखा के अब फिर सिक्सटी रुपीज़ के आसपास आ चुका है और देखें अभी कुछ दिन पहले लगभग फिफ्टी फाइव रुपीज़ की रेंज के आसपास भी था। पर जैसा मैंने आपको बताया कि इस बैंक के अंदर अब क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर इस बैंक के अंदर अब बैंक के मैनेजमेंट से मुलाकात कर रहे हैं और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 86% स्टेक होल्ड करती है, यानी कि आने वाले समय में इसके अंदर आपको एक सेलिंग भी दिख सकती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। अब कुछ लोगों को ये लगता है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अगर बेचने आएगी तो शेयर में गिरावट आएगी। मुझे लगता है अगर आप इतने सारे एग्जाम्पल देखकर अब भी नहीं इस बात को समझे हैं तो शायद ये बात आपके लिए समझनी मुश्किल हो जाएगी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की स्टेक सेलिंग करना अब पीएसयू के लिए शान की बात हो चुकी है, क्योंकि उसके अंदर अब क्यूआईपी के अंदर बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स एंट्री लेते हैं और इनको प्राइवेट कंपनियों की तरह इस समय जो है वैल्यूएशन मिल रहे हैं। ये कंपनियां सस्ती हैं, ये बात सच है, पर अब इंस्टीट्यूट्स इनकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। आप पीएसयू कंपनी में सरकारी कंपनियों को देख लीजिए, रेलवे कंपनी को देख लीजिए, जिस भी कंपनी के अंदर क्यूआईपी आया है आप उसके बाद उसके शेयर की री रेटिंग देखिए कितनी तेज़ी से हुई है। तो आपको अगर लगता है ना कि नियर टर्म में इसके शेयर में गिरावट आएगी क्यूआईपी के माध्यम से, तो मुझे लगता है इसके लिए लॉन्ग टर्म के लिए बड़ा पॉजिटिव होने वाला है। इनके अंदर बड़े बड़े इंस्टीट्यूट जो आ रहे हैं वो एक हफ्ते या दो हफ्ते के लिए नहीं आ रहे हैं, वो लॉन्ग विजन के साथ आ रहे हैं, तो उसके कारण भी इसकी री रेटिंग आगे हो सकती है। फिर जैसा आप बैंक को डिस्कस करें तो बैंक इस समय तीन crore plus customer at present hold करता है। Bank retail, wholesale, small and medium enterprises और एग्री सेक्टर के अंदर इस समय अपने लोन को बांट रहा है। बैंक का ग्रॉस एनपीए टू परसेंट के आसपास है, नेट एनपीए zero point two percent. आप सोचिए प्राइवेट बैंक की तरह इसका नेट एनपीए है जीरो पॉइंट टू परसेंट, तो बैंक इस समय कितनी अच्छी पोजीशन में है। बैंक की रिटर्न ऑन इक्विटी 22% की है, ये बैंक कह रहा है इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन में। बैंक का रिटर्न ऑन एसेट्स 1.42% है। बैंक का नेट इंटरेस्ट मार्जिन 3.9% के आसपास है। और अगर हम बात करें बैंक के बिजनेस की, तो बैंक का advances 20% Y on Y basis पर ग्रो हुआ है। बैंक का डिपॉजिट 18% वाई ऑन वाई बेसिस पर ग्रो हुआ है। तो आप सोचिए इस बैंक को लेकर चिंता किस बात की है। अभी तो इंटरेस्ट रेट घटने का सिनेरियो शुरू होने वाला है और बाजार इंतजार कर रहा है कि एक इंटरेस्ट रेट कट आ जाए बस, और जहां पर इंटरेस्ट रेट घटे वहां पर आप देखिएगा बैंकिंग शेयर आपको रॉकेट होके होते हुए दिखाई देंगे। बैंक निफ्टी आपको गोली की स्पीड से भागती हुई दिखाई देगी जब आप पहला इंटरेस्ट रेट कट होते हुए देखेंगे। बाजार को सिर्फ पहले इंटरेस्ट रेट का इंतजार है और उस समय आपको जो बैंक परफॉर्मेंस वाइज काफ़ी अच्छी पोजीशन पर हैं, जिनके बिजनेस ग्रो हो रहे हैं, चाहे वो पीएसयू बैंक हो या प्राइवेट सेक्टर का बैंक हो, सबसे ज़्यादा तेजी उनके शेयरों में दिखाई देगी। और इस चीज़ को इंस्टीट्यूट्स अपने एक्सपीरियंस अनुसार बड़े अच्छे तरीके से समझे बैठे हैं। और जहाँ जहाँ पर वैल्यूएशन है, जहाँ जहाँ पर ग्रोथ है, जहाँ जहाँ पर अर्निंग है, वो वहाँ पर निशाने लगा रहे हैं और वहाँ पर शेयर खरीदने की तैयारी पर हैं। आप कहीं भी देख लीजिए, कहीं पर कैपेक्स है तो कहीं पर उस इंडस्ट्री के लिए पॉजिटिव व्यू है। रेलवे सेक्टर के अंदर देख लीजिए, पावर सेक्टर के अंदर देख लीजिए, बैंकिंग में भी आप देख लीजिए, यूनियन बैंक के अंदर भी क्यूआईपी होता है और उसके बाद शेयर 80 वाला शेयर एक सौ चालीस रुपये के आसपास आता है और उसके आसपास भी इंस्टीट्यूट्स एंट्री कर रहे हैं। तो आप इंस्टीट्यूट्स को ऐसे नहीं काउंट करिएगा। इंस्टीट्यूट्स जो है पैसा भी अच्छी क्वांटिटी में लेकर बैठे हैं, साथ ही साथ वो स्मार्ट भी हैं। तो आप इस चीज़ की तरफ भी थोड़ा लॉन्ग व्यू के हिसाब से ध्यान दीजिए। फिर आपको एक बात और बताता हूँ, बैंक का काशा रेशो 50% के आसपास है।
जो कि पीएसयू सेगमेंट के अंदर, पीएसयू बैंकिंग सेक्टर के अंदर सबसे ज़्यादा है, हाईएस्ट इन द इंडस्ट्री है। तो आप सोचिए साठ रुपए में आपको हाईएस्ट काशा रेशो वाला इस समय बैंक मिल रहा है। बैंक की cost of deposit, lowest cost of deposit है पीएसयू के अंदर, 4.26% बैंक की कॉस्ट ऑफ डिपॉजिट है। तो बैंक का नेट इंटरेस्ट मार्जिन तो अपने आप ही चार परसेंट के आसपास आएगा, जब बैंक को पैसा ही यहाँ पर कम रेट पर मिल रहा है। फिर जैसा मैंने आपको बताया बैंक का कासा रेशो भी बड़ा अच्छा कासा रेशो है, तो इसका इम्पैक्ट तो बैंक के प्रॉफिट पर सीधा सीधा दिखाई देता है। F Y twenty two twenty three के अंदर, यानी कि पिछले फाइनेंशियल ईयर के अंदर फुल एंड फाइनल अगर हम बैंक के प्रॉफिट की बात करें तो बैंक छब्बीस सौ करोड़ के प्रॉफिट पर था और इस साल नाइन मंथ के बेसिस पर अट्ठाईस सौ सैंतीस करोड़ रुपए का प्रॉफिट रिकॉर्ड कर चुका है। इस हिसाब से बैंक अपने प्रॉफिट को लगभग चौंतीस सौ से पैंतीस सौ करोड़ रुपए रिकॉर्ड करेगा इस फाइनेंशियल ईयर के अंदर। अब आप लगाइए, जिस बैंक के प्रॉफिट में डबल डिजिट ग्रोथ, बिजनेस में डबल डिजिट ग्रोथ, एडवांसेस में double digit growth, CASA ratio highest ever in the industry, return on equity बाईस परसेंट के आसपास, रिटर्न ऑन एसेट्स 1.47% के आसपास, नेट इंटरेस्ट मार्जिन चार परसेंट के आसपास, नेट एनपीएस 0.22% के आसपास। अब उस बैंक के शेयर में तेजी क्यों नहीं आएगी? स्मार्ट मनी उसके अंदर क्यों नहीं एंट्री लेगा? और सबसे बढ़िया टाइम है ये कंसोलिडेशन फेज का। तो जिन लोगों के पास Bank of Maharashtra का शेयर है और वो इस कंसोलिडेशन में परेशान हो रहे हैं, लगता है ये परेशान होने का समय नहीं है, ये बाय राइट सिट टाइट वाली कंपनी दिखाई देती है। ये एक ऐसा बैंक है मुझे लगता है जो इंडस्ट्री में आपको अच्छा खासा रिटर्न देने की क्षमता रखता है। अगर आप इस बैंक को कंपेयर करके देखें, Central Bank of India, IOB bank, Punjab and Sind bank, अगर बुक वैल्यू के हिसाब से देखें ये बैंक पूरी इंडस्ट्री में सबसे सस्ता दिखाई देता है रिटर्न ऑन इक्विटी के लिहाज से। आईओबी बैंक को अगर हम देखें तो लगभग पाँच से छः के मल्टीपल पे है और ये बैंक लगभग इस समय चौबीस रुपए की बुक वैल्यू वाला बैंक है। मोटा मोटा अगर हम देखें तो लगभग ढाई के मल्टीपल पे आज प्रेजेंट भी ये बैंक मिल रहा है और बाईस परसेंट की आरओई वाला बैंक है। इस बैंक के अंदर वैल्यूएशन के लिहाज से भी काफ़ी बड़ा गैप है जो इसकी आगे भी री रेटिंग करा सकता है। तो Bank of Maharashtra को आप लॉन्ग समय के लिए होल्ड कीजिए। आपके पोर्टफोलियो में अगर ये स्टॉक है, जिस हिसाब से इसके अंदर समीकरण बन रहे हैं, इंस्टीट्यूट्स जो हैं बैंक के साथ मीटिंग कर रहे हैं, मुझे लगता है इसके अंदर आपको आने वाले समय में काफ़ी बड़ी न्यूज़ सुनने को मिल सकती है और उस समय शेयर आपको काफ़ी बड़ी तेज़ी दिखाएगा। और पीएसयू कंपनियों की तो आपने तेज़ी देखी है, दो दो तीन तीन महीने में कई कई गुना हुए हैं, तो ये क्यों नहीं हो सकता? जब पहला इंटरेस्ट रेट कट होगा तो मुझे लगता है बैंकिंग सेक्टर रॉकेट बन जाएगा। उस समय आपको हाथ नहीं आएगा, आप लेने में घबराएंगे।
और इस समय आप खरीद नहीं पाएंगे क्योंकि शेयर चल नहीं रहा है। अब चलने के इंतजार में है तो जब चलेगा जब हाथ नहीं आएगा। तो मेरी नज़र में ये जो बैंकिंग इंडस्ट्री के शेयर हैं, अगर आपके पोर्टफोलियो का हिस्सा है, इनको होल्ड कीजिए। आने वाला समय बैंकिंग इंडस्ट्री का होगा और कोई भी बुल रैली, कोई भी बुल रैली बैंकिंग इंडस्ट्री के बिना पूरी नहीं हो सकती। इनका पार्टिसिपेशन इसके अंदर होना जरूरी है। बैंकिंग शेयर जरूर पार्टिसिपेट करेंगे और उस समय इस बार स्मॉल टिकट साइज बैंक भी पार्टिसिपेट करेंगे। तो उम्मीद करता हूं आज का ये वीडियो Bank of Maharashtra को लेकर आपको काफी कुछ जानने में मदद करेगा। अगर आप इसके अंदर इन्वेस्टेड हैं और गिरावट से परेशान हो रहे थे तो शायद आप थोड़ा सा टेंशन फ्री हो जाएंगे इस बैंक को लेकर। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मुलाकात करते हैं एक नई वीडियो के साथ। फिलहाल के लिए नमस्कार।